Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 14.6 से क्वेश्चन नंबर 6 करेंगे। Draw an angle of measuring 45 degree and bisect it. 45 degree का एंगल बनाना है और उसे बाइसेक्ट करना है। तो 45 डिग्री का एंगल बनाने के लिए सबसे पहले आपको 90 डिग्री का एंगल बनाना होता है। 90 का हाफ होता है 45, तो 90 को बाइसेक्ट करेंगे तो 45 डिग्री का एंगल बनेगा। और फिर 45 को बाइसेक्ट करना है, यानी 45 का हाफ करना है, तो फिर हमको मिलेगा 45 का बाइसेक्टर। तो इसके अंदर पहले 90 का एंगल बनाना है, 90 से 45 डिग्री का बनेगा, फिर इसे बाइसेक्ट कर देंगे तो 45 डिग्री का बाइसेक्टर पता चल जाएगा। चलिए क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। तो 90 का एंगल बनाना है, 90 का, 45 का, ये सारे आप क्वेश्चन नंबर 5 में कर चुके हैं, एक बार फिर से करते हैं। तो सबसे पहले मैं एक रे बनाऊंगा और इस रे का कुछ नाम रख लेते हैं ओ, और यहां पे क्यू। तो इस ओ वर्टेक्स के ऊपर मैं एंगल बनाऊंगा 90 का। 90 का एंगल बनाने के लिए आपको कंपास लेना होता है, थोड़ा कन्वीनियंट रेडियस से इसको खोलना होता है और इस ओ वर्टेक्स के ऊपर रख के नीडल को एक आर्क लगानी होती है। इस रे से वो टच होनी चाहिए, यहाँ पे ऐसे यहाँ से टच होनी चाहिए और एक आर्क लगा देते हैं। और फिर इसको बिना हिलाए, ये मेजरमेंट हिलना नहीं चाहिए। और यहाँ जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट आया है इस रे के ऊपर, यहाँ नीडल रख के एक पहली आर्क लगाते हैं। फिर कंपास का मेजरमेंट सेम होना चाहिए। यहाँ पे इंटरसेक्टिंग पॉइंट आया है, इस पे नीडल को रख कर और यहाँ एक दूसरी आर्क लगा देते हैं। अब इनके बीच में जो है ना, यहाँ 60 डिग्री है, यहाँ 120 डिग्री है। जब इतने को हम बाइसेक्ट करेंगे तो यहाँ पे कहीं ये बाइसेक्ट होगा और ये एंगल बनेगा 90 डिग्री का। तो इसे बाइसेक्ट करने के लिए हम कंपास को इतना भी ले सकते हैं जितना हमने ऑलरेडी लिया हुआ है, या इसके आधे से ज़्यादा ले सकते हैं। तो आधे से ज़्यादा मैं कर लेता हूँ, ये मैंने कर लिया। अब एक बार इस पॉइंट पे रख के ऐसे आर्क लगाएंगे और एक बार ये जो 120 वाला मार्क है इस पे रख के आर्क लगाएंगे, तो यहाँ ये दोनों आर्क्स इंटरसेक्ट हो जाएंगी। लेट सपोज इसका नाम हम यहाँ सी रख देते हैं और इससे मैं ज्वाइन कर देता हूँ ओ वर्टेक्स से। तो अभी जो एंगल बना है सी ओ क्यू, ये बना है 90 डिग्री का। 90 का बाइसेक्ट करेंगे तो 45 आएगा। अब हम इसका बाइसेक्टर बनाते हैं। जिस एंगल का बाइसेक्ट करना होता है उसके अंदर अंदर ये जो आर्क आ रही होती है ना, इसके लेंथ का, जो इसकी स्ट्रेट लेंथ होती है ये इतनी हो गई है, इसके आधे से ज़्यादा कंपास को खोलना होता है। आप इतना भी खोल लोगे तब भी आपका आंसर ठीक आएगा, आधे से ज़्यादा लोगे तो भी आएगा, लेकिन आधे से कम नहीं होना चाहिए। आधे से कम अगर होगा तो ऐसे आर्क्स इंटरसेक्ट नहीं होंगी। तो ये टोटल लेंथ इतनी है, मैं थोड़ा सा इसे कम कर लेता हूँ। अब ये आधे से ज़्यादा हो गया है। अब बारी बारी से इस पॉइंट पे रख के यहाँ एक आर्क लगाऊंगा और फिर इस पॉइंट पे रख के यहाँ पे एक आर्क लगाऊंगा। ये थोड़ी छोटी पड़ गई है, मुझे इंटरसेक्टिंग पॉइंट नहीं मिला है तो मैं इसे थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ। ये हो गया है, यहाँ पे आया ये इंटरसेक्टिंग पॉइंट। ये जो फालतू की आर्क्स अगर आपकी लंबी निकल जाए तो इन्हें आप काट दिया करें, क्योंकि हमारा पर्पस होता है इंटरसेक्टिंग पॉइंट पता करना। वो पता करने के बाद आर्क्स का काम खत्म हो जाता है। थोड़ी थोड़ी रहनी चाहिए, दिखनी चाहिए ताकि स्टेप्स दिखाई दें। अब इस पॉइंट से ओ को जोड़ देंगे तो 90 का बाइसेक्ट हो जाएगा और वो 45 डिग्री का एंगल बन जाएगा। ये मैंने जोड़ दिया। लेट सपोज इस पॉइंट का नाम हम यहाँ जो इंटरसेक्ट हुआ है इसका नाम हम ई रख देते हैं। तो ई ओ जी, ये ई ओ क्यू ये इतना 45 डिग्री का है ये वाला, और ई ओ सी ये भी 45 डिग्री का है। 90 के दो पार्ट हो गए हाफ हाफ में। तो यहाँ पे हम एंगल ई ओ क्यू को लेंगे, ये हो गया है 45 डिग्री। क्योंकि हमने ये बेस लाइन ली हुई ना, तो अपना एंगल हम जो फाइनल होगा वो हम यहाँ तैयार करेंगे। अब इतना तो है ये 45 डिग्री, हमें 45 का बाइसेक्टर बनाना है, तो अब इस एंगल को हम बाइसेक्ट करेंगे ई ओ क्यू को। अब बाइसेक्ट करने का वही तरीका है जो मैंने आपको बताया, जिस एंगल को बाइसेक्ट करना होता है उसके अंदर ये जो आर्क बनी होती है, इस आर्क की जो टोटल लेंथ होती है स्ट्रेट लेंथ, ये इतनी है, तो इसके आधे से थोड़ा सा ज़्यादा ले लेंगे। अब देखिए आधे से थोड़ा ज़्यादा है ना, और अब यहाँ पे और यहाँ पे इन दोनों पॉइंट्स पे बारी बारी से नीडल रख के और दो आर्क्स लगा देंगे, वो इंटरसेक्ट होंगी एक पॉइंट के ऊपर। यहाँ पे रख के मैंने लगाई और एक बार इस पॉइंट के ऊपर रख के लगा देता हूँ। ये आ गया इंटरसेक्टिंग पॉइंट। इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट का नाम हम लेट सपोज जी रख लेते हैं। अब इस पॉइंट से ओ वर्टेक्स को जोड़ देंगे, ये मैंने जोड़ दिया। बिल्कुल एक्यूरेसी का ध्यान रखना आप, पॉइंट के ऊपर से लाइन जानी चाहिए। ये हो गया, तो 45 का ये हाफ हो गया। 45 का हाफ होता है 22.5।
तो ई ओ क्यू का बाइसेक्टर कर दिया, तो एंगल जी ओ और ये क्यू, ये हो गया है 45 का बाइसेक्टर, बाइसेक्टेड एंगल। 45 का हाफ होगा ये 22.5। तो ये कंस्ट्रक्शन होगी है कंप्लीट। इसके स्टेप्स देख लेते हैं। Draw a ray O Q, O Q एक रे बनाइए। At point O draw a right angle C O Q is equal to 90 degree. यहाँ पे मैंने ओ पॉइंट के ऊपर पहले सी ओ क्यू बनाया है एक 90 डिग्री। आपको इसके डिटेल स्टेप्स लिखने हो तो क्वेश्चन 5 में आपने ये एंगल बनाया है। Draw O E bisector of C O Q, फिर सी ओ क्यू को बाइसेक्ट कर देना है और उस बाइसेक्टर का नाम ओ ई रख देंगे। दस E O Q is equal to half of 90 degree that is 45। तो ये जो ई ओ क्यू है ये 90 का हाफ हो जाएगा 45 डिग्री का। तो 45 डिग्री का तो एंगल है ई ओ क्यू। अब इसको बाइसेक्ट करना है तो इसका एक बाइसेक्टर बना देंगे। Now draw O G bisector of E O Q, फिर ओ जी एक बाइसेक्टर बनाएंगे इसका ई ओ क्यू का, दस जी ओ क्यू, तो फिर जी ओ क्यू ये हो जाएगा 45 का हाफ, यानी कि बाइसेक्ट हो जाएगा और ये 22.5 आएगा। यहाँ पे लिख भी देते हैं 22.5 डिग्री। क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।